साउथ इंडियन खाना किसे नहीं पसंद? अगर बात हो uttapam की तो मज़ा ही आ जाए। तो स्वागत है दोस्तों आपका अपने चैनल SG foodworld में। आज मैं लाई हूँ आपके लिए rava uttapam की रेसिपी। घर पर झटपट बनाए ये uttapam जिसकी हर बाइट स्वाद से भरपूर है। जब rava uttapam बनाने का तरीका इतना आसान हो तो हर कोई ज़रूर ट्राई करना चाहेगा। रेसिपी की शुरुआत करने से पहले आइए दोस्तों SG foodworld को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल बटन प्रेस करें ताकि लेटेस्ट रेसिपीज़ आपको जल्द मिल पाएँ। देख लेते हैं uttapam को बनाने के लिए Ingredients. दो प्याज बारीक कट किए हुए, दो मीडियम साइज़ शिमला मिर्च बारीक कट की हुई, एक चौथाई बंद गोभी ग्रेट कर लेंगे इसको, थोड़ा सा चॉप किया हुआ Hara Dhaniya, एक गाजर ग्रेट की हुई, दो मीडियम साइज़ टमाटर बारीक कट किए हुए, ढाई कप सूजी, बारीक सूजी भी ले सकते हैं, मोटी सूजी भी, दोनों से ही uttapam बहुत टेस्टी बनते हैं। मैंने यहाँ पे बारीक सूजी ली है। दो कप दही मैश किया हुआ, एक टेबलस्पून रिफाइंड ऑयल, दो टीस्पून नमक, आप अपने स्वाद के अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। एक चौथाई टीस्पून इनो, मैंने लेमन फ्लेवर वाला इनो लिया है, आप इसकी जगह बेकिंग सोडा भी ले सकते हैं। आधा टीस्पून काली मिर्च बारीक पिसी हुई, आधा टीस्पून सरसों, दस से पंद्रह Kadhi Patta लीव्स। Ingredients रेडी हैं, अब बैटर रेडी कर लेंगे। एक बाउल में सूजी ऐड करेंगे, साथ ही दही ऐड कर देंगे। जो वेजिटेबल्स हमने चॉप करके रखी थी वो भी इसमें ऐड कर देंगे और थोड़ी-थोड़ी वेजिटेबल्स बचा लेंगे। onion ऐड करेंगे, टमाटर ऐड करेंगे। जो वेजिटेबल्स हम बचा रहे हैं वो ऊपर से गार्निश करने के काम आएंगी और बिल्कुल बाज़ार जैसा फ्लेवर देंगी। देखने में तो uttapam बहुत ही अच्छा लगेगा और साथ में क्रंची फ्लेवर भी आएगा। आप चाहे तो कोई और वेजिटेबल भी डाल सकते हैं जो आपको पसंद हो, जैसे कि ब्रोकली, बॉइल्ड मटर, कॉर्न। वेजिटेबल्स डालने के बाद अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब ऐड करेंगे धीरे-धीरे करके पानी और साथ ही मिक्स करते जाएंगे। rava uttapam की कंसिस्टेंसी ज़्यादा पतली नहीं होनी चाहिए, जैसे मैं आपको इस वीडियो में दिखा रही हूँ, बिल्कुल ऐसी कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। मैंने तकरीबन दो कप पानी डाल दिया इसमें। बैटर को दस से पंद्रह मिनट के लिए ढक के सेट होने के लिए रख देते हैं ताकि सूजी भी अच्छे से फूल जाए। जितनी देर बैटर सेट होता है उतनी देर हम तड़का की तैयारी कर लेते हैं। फ्लेम ऑन कर लेंगे।
लेंगे एक तड़का पैन और उसमें ऐड करेंगे one tablespoon oil, half teaspoon सरसों ऐड करेंगे, साथ ही ऐड करेंगे Kadhi Patta लीव्स। इस तड़के से बैटर में बहुत ही अच्छी खुशबू आती है और टेस्ट भी बहुत अच्छा हो जाता है। फ्लेम को मीडियम रखेंगे। तो चलिए बैटर चेक कर लेते हैं। बैटर बिल्कुल रेडी है। इसमें ऐड करेंगे एक चौथाई टीस्पून इनो। इनो की जगह आप बेकिंग सोडा भी डाल सकते हैं, वो भी सेम वर्क करता है। इसे डालने से uttapam बहुत ही फ्लफ़ी बनते हैं और सॉफ्ट बनते हैं, साथ में बहुत ही फोके और टेस्ट में बहुत ही अच्छे लगते हैं। मिक्स कर लेंगे अच्छे से। अब जो हमने तड़का रेडी किया था वो इसमें ऐड कर देंगे। एक बार फिर से बैटर को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए कितना बढ़िया लग रहा है ये, और इसमें कड़ी पत्ते की बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। अब एक पैन लेंगे। मैंने यहाँ पे नॉन स्टिक पैन लिया है, आप चाहे तो कोई और पैन भी ले सकते हैं। बस फ़र्क इतना है कि uttapam बनाते समय आपको घी ज़्यादा डालना पड़ेगा। अब पैन पे डालेंगे घी। आप चाहें तो रिफाइंड ऑयल से भी बना सकते हैं, पर घी से हर चीज़ का टेस्ट डबल हो जाता है। बैटर ऐड करेंगे और हल्के हाथ से इसे अच्छे से फैलाएंगे। आप uttapam छोटा बड़ा जैसा मर्जी बना सकते हैं, उसके अकॉर्डिंग आप बैटर कम या ज़्यादा लें। मैं यहाँ मीडियम साइज़ का बना रही हूँ, तो मैंने यहाँ पे एक करछी बैटर लिया है। साइडों में घी डालेंगे। फ्लेम को लो टू मीडियम रखेंगे। इसके ऊपर भी थोड़ा सा घी डालेंगे। थोड़ी देर के लिए इसे लिड से कवर कर देंगे ताकि ये अच्छे से ऊपर से भी पक जाए। अब लिड हटाएंगे और चेक करेंगे, ये आसानी से उतर रहा है। अब जो वेजिटेबल्स हमने बचाई थी वो इसके ऊपर गार्निश के लिए डालेंगे। देखिए कितना बढ़िया लग रहा है ये। थोड़ा सा घी ऐड करेंगे ऊपर, हल्का सा दबाकर इसे पलट देंगे। देखिए कितनी अच्छी तरह सिका है ये, गोल्डन ब्राउन कलर आ गया है, बिल्कुल तैयार है ये। गर्मा गर्म सर्व करें। इसे आप चाहें तो शाम के स्नैक्स में भी बना सकते हैं या फिर सुबह के ब्रेकफास्ट में। बहुत ही हेल्दी ब्रेकफास्ट है ये। साथ ही साथ ये पौष्टिक भी बहुत है क्योंकि दही और सूजी प्रोटीन से भरपूर होते हैं। शेयर करें अपने सजेशंस एंड कमेंट्स मेरे साथ। मिलूंगी ऐसी ही और मज़ेदार और टेस्टी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर। भूलिएगा मत सब्सक्राइब करना और इस रेसिपी को अपने दोस्तों के साथ शेयर करना।